Today I will discuss one of the most important topic that's from communication skills, how students justify their views. Dear students, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ कि स्टूडेंट्स अपने views को कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं, कैसे वो रीज़न दे सकते हैं। ये सब आज की शॉर्ट सी वीडियो में डिस्कस होने वाला है। तो शुरू करते हैं आज के अपने वीडियो। सबसे पहले स्टूडेंट कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं अपने आप को, कैसे रीज़न दे सकते हैं, कैसे अपने views को जस्टिफाई कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट है इनकरेज क्रिटिकल थिंकिंग, कि जो क्रिटिकल थिंकिंग है उसको वो इनकरेज करें, यानी स्टूडेंट्स के अंदर जो उसकी थिंकिंग है उसको इनकरेज करना एक टीचर का काम है, जिसके थ्रू वो अपने views को जस्टिफाई कर सकते हैं। यानी आस्क ओपन माइंडेड क्वेश्चन जो है, ओपन एंडेड क्वेश्चन जो है वो पूछने चाहिए, जो कि स्टूडेंट्स को की थिंकिंग को डीपली प्रमोट करता है, उनके ओपिनियंस को प्रमोट कर रहा होता है। यानी टीचर को क्या करना चाहिए, ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछने चाहिए, जिससे स्टूडेंट्स की क्या होगी थिंकिंग, डीपली जो थिंकिंग होगी वो उसकी प्रमोट होती जाएगी। सेकेंडली है कि वाई एंड हाउ क्वेश्चन, यानी यूज़ वाई एंड हाउ कि क्वेश्चंस पूछने चाहिए टीचर्स को स्टूडेंट से, कैसे किस टाइप के स्टडीज जिसमें वाई और हाउ यूज़ किए हों, ठीक है। लाइक ये हेल्प आउट करता है, इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये हेल्प आउट कर रहा होता है स्टूडेंट्स को, प्रोवाइड करता है एक reason, asking them to explain their thoughts, कि इसके थ्रू यानी जब इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि वाई एंड हाउ से स्टार्ट होते हैं, तो ये स्टूडेंट्स को हेल्प आउट करते हैं, यानी एक रीज़न प्रोवाइड करते हैं कि वो अपने थॉट्स को एक्सप्लेन करें कि क्या उनकी थॉट्स क्या हैं, उसके थ्रू वो अपने स्टूडेंट्स जो है वो अपने थॉट्स एक्सप्लेन करेंगे जब टीचर इस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे। इसके बाद है प्रोवाइड एविडेंस। एविडेंस प्रोवाइड करना चाहिए, यानी encourage students to support their views with facts, उसका डेटा, पर्सनल एक्सपीरियंस, यानी एविडेंस प्रोवाइड करें स्टूडेंट्स, जिससे स्टूडेंट्स के जो, जो ये हेल्प आउट करेगा। यानी जब एक एविडेंस प्रोवाइड किए जाते हैं तो स्टूडेंट्स को ये हेल्प आउट करता है कि वो अपने इसको सपोर्ट करें, यानी जो वो बोल रहा है, अब जो उसके ओपिनियंस हैं, जो उसके फैक्ट्स हैं, उसके बारे में वो कुछ डेटा प्रोवाइड करे, कुछ एविडेंस दे, जिससे वो अपने views को जस्टिफाई कर सकते। जब एक स्टूडेंट्स अपने बारे में डेटा दे रहा होता है, यानी अपने जो बात उसने की होती है उसके बारे में कोई एविडेंस प्रोवाइड कर रहा होता है, तो इससे स्टूडेंट्स क्या होगा, स्टूडेंट अच्छे से स्पोक कर पाएगा, अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएगा, यानी अपने views को वो जस्टिफाई कर पाएगा। इसके बाद है फॉस्टर अ सेफ इन्वायरमेंट। एक सेफ इन्वायरमेंट से ही स्टूडेंट जो है वो अपने आप को, अपने views को जस्टिफाई कर सकता है। यानी स्टूडेंट्स को अलाउ करना चाहिए कि वो अपने थॉट्स को शेयर करे बग़ैर किसी फियर के, जजमेंट, बग़ैर किसी फियर ऑफ जजमेंट के। यानी उसके अंदर ये डर ही नहीं होना चाहिए कि मैं ऐसी बात करूँगा, ऐसे एविडेंस दूंगा तो टीचर्स एक्ट करेगा, सामने वाला एक्ट करेगा। सो ऐसा माहौल देना चाहिए, ऐसा इन्वायरमेंट स्टूडेंट्स को देना चाहिए जिससे स्टूडेंट जो है वो अपने थॉट्स को बग़ैर किसी डर के, विदाउट एनी हेजिटेशन वो अपने बात को कन्वे कर सके, अपने आप को, अपने views को जस्टिफाई कर सके। मॉडल जस्टिफिकेशंस, डेमोन्स्ट्रेट करना कि हाउ टू प्रोवाइड रीजंस के कैसे प्रोवाइड रीजंस और एविडेंस अपने व्यू को सपोर्ट करने के लिए वो कैसे जो है वो रीजंस प्रोवाइड कर सकते हैं, कैसे एविडेंस प्रोवाइड कर सकता है। सो मॉडल जस्टिफिकेशंस भी एक मेजर पॉइंट है जिसके थ्रू एक स्टूडेंट जो है वो अपने आप को जस्टिफाई कर सकता है, अपने views को जस्टिफाई कर सकता है। टीच आर्गुमेंटेशन स्किल्स को टीच करना, अब ये आर्गुमेंटेशन स्किल जब टीच करवाए जाते हैं, टीचर्स टीच करवाता है बच्चे को, स्टूडेंट्स को, तो इससे क्या होगा कि स्टूडेंट्स को हेल्प मिलेगी कि वो लर्न करे, कंस्ट्रक्ट करे और डिफेंड करे अपने आर्गूमेंट को। जब आर्गुमेंटेशन स्किल होंगे एक स्टूडेंट्स के अंदर, अपने आप को, अपने फैक्ट्स को, अपने views को बयान करने के, थॉट्स को बयान करने के, एक्सप्लेन करने के स्किल्स होंगे, तो स्टूडेंट जो है वो अच्छे से लर्न भी कर सकता है, अच्छे से कंस्ट्रक्ट भी करेगा अपने आइडियाज़ को और अच्छे से अपने आर्गूमेंट्स को डिफेंड भी कर सकता है। सो लास्ट पॉइंट हमारे पास है encourage active listening. Active listening को इनकरेज करना, ये भी एक अहम पॉइंट है कि जिसमें यानी स्टूडेंट्स को टीच करना, स्टूडेंट को ये बताना कि कंसिडर मल्टीपल प्रॉस्पेक्ट्स और रिस्पॉन्ड कर सकता है थॉटफुली। यानी एक्टिव लिसनिंग, जब एक्टिव एक स्टूडेंट जो होगा वो एक्टिव लिसनर होगा तो अपने views को अच्छे से बता सकता है। अगर टीचर एक्टिव लिसनर होगा तो स्टूडेंट्स बड़ा इंटरेस्टेड इंटरेस्ट रखता होगा कि भाई मैं अपने views को जैसे भी बयान करूँगा, जिस वे में भी कहूँगा, तो टीचर उसको एक्टिव होकर सुनेगा। सो, इससे क्या होगा, स्टूडेंट्स जो है वो अपने views को जस्टिफाई कर सकेगा। सो, एग्जांपल ऐसे कि जो कि प्रमोट करता है, हेल्प करता है स्टूडेंट्स को जस्टिफाई करे अपने views को, जैसे कि अब इस तरह के क्वेश्चन पूछना, can you explain why you think that, क्या आप ये एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं? How did you arrive at that conclusion, कि आप इस कंक्लूजन पर क्यों पहुँचे? What evidence supports your opinion, कि कौन सा एविडेंस है जो कि आपके ओपिनियन को सपोर्ट करता है? Can you give an example to illustrate your point, इस तरह के क्वेश्चन पूछना कि क्या आप अपने कोई एग्जांपल दे सकते हैं अपने पॉइंट्स को इलस्ट्रेट करने के लिए? How does your your prospects relate to their topic, कि आपके प्रॉस्पेक्ट्स जो हैं वो इस टॉपिक से रिलेट कैसे करते हैं। इस टाइप के जो क्वेश्चन जब स्टूडेंट से पूछे जाते हैं तो स्टूडेंट्स अपने views को ईजीली जस्टिफाई कर सके कर सकेगा। यानी उसे जब क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो वो उसका आंसर देने के काबिल होगा। इफ़ वो जितने भी अबव पॉइंट्स बताए मैंने, अगर ये सारे के सारे पॉइंट्स रखें जाए सामने तो एक स्टूडेंट जो है वो अपने आप को अच्छे से जस्टिफाई कर सकता है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये थी शॉर्ट सी वीडियो अबाउट कि कैसे स्टूडेंट जो है वो जस्टिफाई कर सकते हैं अपने views को। I hope आप लोग को इस छोटी सी वीडियो से ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।